हेलो गुड मॉर्निंग वेलकम टू माई चैनल कैसे हैं आप सब उम्मीद करते हैं सब भूले नात के क्रिपास अच्छे होंगे और स्वस्त होंगे तो आज जो है आज है सेटरडे का दिन जो कि मैं अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूं आज मॉर्निंग से मॉर्निंग का थोड़ा बहुत क्लिनिंग होता है जो यह कि यह जो है ना यह डेली का है यह हलका फुल का पूरा दिन भर जो है हम लोग कपड़े भिखेरते रहते हैं ठंडे का कभी यह पहन लिया कभी इदर उदर करके रखते तो फिर वह मॉर्निंग में उठके कभी रात में कर लेते है बच्चों कितना ठंडे में आदत होती है कभी मौजा पहनेंगे कभी नहीं पहनेंगे तो पकड़ पकड़ के पहनाना पड़ता है उसमें मेरा किट्टू जो है ना वह एक नमर का लेजी बॉय है उसे पता नहीं क्या जो एलर्जी है ठंडे कपड़ों से बहुत कम कपड पहनना चाहता है ठंडे में तो मुझे इसे खुद से तयार करना पड़ता है मजाक मस्ती में एक बड़ा तो हो गया है ये के जो यह सरारती आदते हैं ना बड़ा अजीब सा लगता है कभी-कभी हसी आती है हमें इसके बाद जो है ना मुझे कार्पेट लगाना है मैंने इसे दोग की रखा हुआ था तो ऐसे तो किट्व मेरी हिल्प कराता नहीं उसकी मर्जी पर है जब उसका मर्जी हो जाता है तो आज जो है इसका मूड लग रहा है जैसे अच्छा है तो वह मुझे बुला कि चलो मैं तुमारे सारे कामों में हेल्प कर दू और कुछ काम ऐसे होते हैं बिना मदद के तो होते ही नहीं है जिसमें मुझे इसकी हेल्प की जर्रत थी और ऐसे आज इस मॉर्निंग में उठ भ अधर करते रहता है और फिर कहेंगा कि मम्मा सफाई नहीं करती हो घर की यह सारा समान इधर उधर बिखरा पड़ा है तो आज जो हैसका मूड बढ़ा अच्छा है मेरे साथ लगा है मेरी हेल्प करने में तो यह थोड़े बहुत आप पूरा दिन कितना भी काम कर लो ना तो मैं आज से सारे कपड़े जमां कर रहे हूं कि कल मुझे washing machine लगाना है मैं ऐसे जनरल विक में दो दिनें वाषण machine लगाती हूंँ एक वेड़नेस टे हो एक संडे या फिर अगर जादे कभी कपडे हो कभी ठरने में जादे कपड़े हो जाते तो मैं दो तिन बार भी लगा लेती हूँ आज देखे आज किट्टू का मूड बड़ा ही अच्छा है आज सारे लोग देखेंगे ना तो कहेंगे वाँ किट्टू कितना गुडबॉआ है ममा कि इतनी सारी मदद करता है काम करने में और वैसे भी किट्टू की नानी तो खुस हो जाने वाली है यह देख करके तो फिर किट्टू बोला कि तुम जाओ मैं कर देता हूँ यह सारी चीजे उसके बाद जहां जहां कपड़े बिखरे पड़े हैं क्योंकि मैं भी घर पे रहती नहीं हूँ ना तो पूरा दिन जो है जब आई था खार के जहां के कपड़े वहीं फेक दिये इस तरह करके मुझे सारे रूम अरेंज करने पड़ते हैं कभी यहां लेटना हो जाता है कभी वहां लेटना हो जाता है यह किट्टू का रूम है तो इसके रूम में बुक्स वगेरा सारे बेट पे ही रहते हैं कभी चादर मैंने यह दिखी, मैं ड्यूटी से आके न अपना चादर बेट पर ही छोड़ दिया था इस तरीके से, और उसके बाद सारे कमरों के साफ सफाई, यह जो है यह डेली का काम होता है, मौर्निंग का, कुछ स्पेसल नहीं है, कुछ खास क्लीनिंग कर रहे हैं, ऐसे तो हो जाते हैं, जनरली में रात में सारी चीज़े करके सोती हूँ, लेकिन आज मुझे घर पे रहना था, तो सुचा कि चलो आज जली सो जाते हैं, तो सुबह कर लेंगे, यह सारे काम, फिर जो है, ऐसे तो करेगा नहीं, कि करके रख लें, अपना रूम ठीक से, पर आज जनाब को बड़ी फुरसत मिली है, ऐसे तो अपना बुक सब भी ठीक से नहीं रखता है, कभी-कभी, बोलो तो कर लेगा, नहीं, तो फिर ऐसे ही, मामा के भरों से रह गया, तो आज मॉर्निंग का मेरा बढ़ा ही बीजी सेड्यूल था, कभी धर, कभी धर, कभी यहां, कभी वहां इतने काम निप्टाने होते हैं, जिस दिन घर में रहो, ऐसे तो मॉर्निंग में जब डूटी रहती हैं, तो सारे काम जल्दे-जल्दे आट से नौ बजते बजते खतम करने ना पड़ता है, पर जब घर में रहो, तो पूरा दिन कैसे पार होता है, पता ही नहीं चलता है, और ये सारे काम जो है ना ये गमलों में पानी देना तो ये तो सबसे बड़ा काम है डेलिक अगर किट्टू को बोल दो ना तो किट्टू मुझे क्या बोलता है पता ने तुम क्यों इन सब चीजों को पाल रही हो इन गमलों को तुमें क्या मिल रहा है तो मुझे आज बड़ जाते हैं तो जब जूप ऑधा मेरा तूट जाता है या सूख जाता है तो बड़ा अजीब सा लगता बुरा लगता है तो में डिली में पानी डाल अभी ठंदा है तो उतना पानी डेल नहीं बी डालो तो कोई प्रापलम ये देखिए मेरा सिंबला में इच्छे चोटे- लगाए हुए हैं यह देखिए मैं कभी न आपको अपने सारे गमलों को दिखाऊंगे कौन-कौन से फ्लावर मैंने लगा हैं मुझे पौदा का बहुत सौक है पर जो आना मुझे अच्छी से लगनी पाते हैं क्या क्या देना चाहिए क्या क्या डालना चाहिए उसके तरह तरह के वो सब नहीं हो पाता है मुझे पता ही नहीं चलता मैं कोश्रेशनग करते हूं कि में गलत हो गया था तो बहुत सारे पौदी मेरे सूख गया यह देखिए मैंने सरसुन लगा के रखा है अपने थोड़ा सा ही डाला था मैंने उसके पत्ता कर ऐसे साग वगेरा चैटनी वगेरा खाने के लिए तो बहुत हो गया इससे बसके बाद जो है मैं सारे काम निप्टा लिया हूं मॉर्निंग का सबसे पहले ं Corps मुझे नीफाव जाड़ा भीड़ाने से पहले के सारे का मे कर लेते हुआ कि उसके बाद आ गई हो कीचन में है क्योंकि मुद्यंगू को दूस देना है और चीन जाज शाहता है तो मैं उनसे पूछ रही हूं कि अगर बिस्कित खाना है तो बोलो तो बोला कि एक या दो दे दो मर्जी पर है कभी खाएगा कभी नहीं भी खाना है बोला कि झाल говорю, को देक्व नभी खाना है, वह सकतर हैं नहीं गलती है कि इसलिदो में भाधे बाहरा कि खीव नificación, यह दो देखाना है वार इस पर दो बार कि न neeकों करते हैं चो πेसा कि अने जो गचाता है कि इस बहुत दो पास्ता बना दो किने दिन तरसके रख रख है बनाते हैं तो मैं यह पास्ता मैंने न यह है विसाल माट से मैंने लिया था फर्स्ट क्रॉप जो आता है न विसाल माट की खुद साहिद कुछ निकब बनी है उसी का है उसे से लेती अच्छा लगता है यह वाला टेश्ट खाने में तो बहुत कम यूज करते तो दो पैकेट म मैं इससे इसे लगाके लखा है रिसमत में पास्ता कोट कम ही ली है और जो है न सब्छीय को जादे डाल रही है उसमें पास्ता थोड़ा सा लिया है और ऐसे भी ठंडी के दिन मैंना सब्छीय को बहुत तरह की बहुत कि मिक्स टाइप running в days a mix on rare ρोटी में और शाइब तालो सारी साथ के तिर यहिए को त्टो त्या सीर करोगी यह इसे में यह तो सबस्ता आगे अजा Fucking नास्ता के लिए तो वह मैं आपको बताऊंगे कि आप जादे से जादे सब्जयां यूज़ करके और अच्छा एक हेल्दी टेस्टी नास्ता कैसे बच्चों को दे सकते हो इसमें से कि आपके बच्चे सारे सब्जियां भी खा ले उसे पता भी ना चले इसे तो बच्चे जो बच्चों को लेसे सब्जी खिलाना बहुत ही इसे मतलब क्या बोलते हैं मुस्किल सा काम होता है यह आप बच्चों को सब्जी खिला लो ना अपने तरीके से तो यह तो बड़ा ही मुस्किल वाला बात हो जाता है और मेरे पासमें चौपर नहीं है एक था जो कि प्लास्टिक का था तो मैं जब घर में सिफ्टिंग की ना तो फिर वह वाला वहीं पे छोड़ दी मुझे लगा कि अब यह पुराना हो गया है और उतना यूज करने में बन नहीं रहा था उसके बाद से मैं कब से सोच रही हूं कि लगटी वाली जो होती है ना वूट की चौपर ले लूँ पर मैं अभी तक सोच ही नहीं कौन सा लोग कौन सा किसी जो पसंद आता उसका रिव कर रही है इस तरह मैंने सारे सब्जा कट करके उसके बाद जो है मुझे जल्दी जल्दी क्लीनिंग करना अच्छा लगता है कि कहीं भी कुछ भी होना उसको फटा फट क्लीन कर लो नहीं तो फिर दूसरे काम है मनी नहीं लगता है मुझे अटा कि अर्यार यह गंदा लग आई से लगह से लग रहा है तो जल्दी जल्दी सको क्लीन करूंगी उसके बाद ही आगे का काम होगा मेरा मैं उनी पास्ता जुह है निकाल के रख लिया है फिर मैरे फटा फट इसस तयार कर mosquitoes बनाने के बाद भी मेरा दूसरा सहारा काम होगा और एक और आदत है मेरी मैं हर बात में ना हाथ धोती हूँ पता नहीं कौन से बीमारी है क्योंकि बिना हाथ वास किये न मैं कोई भी चीजे नहीं छूती हो जल्दी जैसे कि नमाख, खल्दी, मसाले वगएर जैसे यह ममी सिखाती है कि आप जो खाना बना रहे हो ना जैसे कि अनियन गार्लिक वाले या हाथ वास करके हैं को उसके बादी मैंने कुछ चुआ है तो यह ममी ने सिखाया है हमेसा कि कोई भी चीजे ना चू के यूज करना जै क्योंकि हम लोग जो ना कुछ फास्टिंग वगएरा करते जिसमें अनियन गार्लिक कर नहीं खाना होता है हम लोगों को तो उस टाइम के इन सब हाथों से आप सारी चीजें चूद होगे ना तो फिर नहीं खाने में बनता है यह मैंने कुछ पास्ता मसाला लाके रखा था काफी टाइम से तो आज में वह दूंगी अरःते मैंगी मसाला ही के जो इसनी तो और मेरी बहन को और मेरा जो चोटा सब को थो Ha! आशा आए छोटी बेन का बाबु तो वह जो है ना अब ही शिवक है कि मामा नमीने में खाना है मैंगी बना दो उसे मैं आप लोगों को जल्दी मिलाऊंगी बहुत क्यूट बेबी क्यूट बेबी है असे जब आप लोग मिलोगे ना तो मन करेगा कि रोज युसे देखते रह बनानी है जो कि यहां के स्पेसल तहरी होती है वह वाली जो तिन पुलाव टाइपस तहरी वह नहीं यह दूसरे टाइप कि इसका सेपी में जल्दी सेर करूंगे आप लोगों के साथ मैं इसी वीडियो में सेर करने वाले थी पर यह वीडियो जो थोड़ा लंबा हो गया तो और वह वीडियो में स्पेसल तहरी वाली अलग से डालोंगे अपना तो प्लीज उसे जरूर देखेगा आपने ऐसा डिफरेंट स्टैल में तेरी ना कभी नहीं खाया होगा उस्टे ऐसे जनरली वह खिचली टाइपस होता है बट वह बहुत स्पेसल होता है तो वह वाली मै आप लोगों के साथ सेर करूंगे इस वीडियो में तो नहीं हो पाएगा क्योंकि ये वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है आज तो मेरा फर्स डे था कीचिन का रूटीन में और यहां पे जो है आप देख रहे ऊपर में यह मेरा चिमनी लगाने का जगह है जो कि मैं अभी अब चाओ प्तक नहीं लगा पाए हूँ बहुत सारी प्रोबलम सो जाते है ना बहुत तरह की जीज़ कर रहे हैं सारो को मैंटेन करने की आगे-ागे देख़े क्या-क्या कब ले पाते हैं 20 minimum दले देखे मेरा पास्ता जो है लगभग रेडी हो चुका है यह मैंने दो तरह के पास दो पैकेट लिया थे दोनों को आपस में मिक्स करके रख देते हूं ताकि दो डेजाइन का पास्ता निकले इसमें यह पास्ता बहुत टेश्टी लगता है खाने में पर हम लोग बहुत ही कम यूज करते हैं पास्ता उस के बाद यह यह सौस थोड़ा सा क्योंकि किट्टो को सौस बहुत जादे पसंदा उस सारी चीजों में और एक चीज है यह स्पेसल फर्माई से किट्टो का कि मुमा चीज डाल देना मेरी चोटी बहनों से पास्ता में मैगी में चीज डालके खिलाते तो उसे बड़ा अस्तिर हम लोकभी कभी डालते आएं कभी कभी देते हैं उसे इस तरीके से मेरा पास्ता रेडी हो चुका है कभी टाइम हो चुका था इतना साँले क्लीनिंग करने में घर के काम में ऐसे ठंडा मैं जिस दिक घर पे रहो ना तो लेट से थोड़ा उठना हो जाता है तो लेट होई जाता है उसके बाद जो है मैंना यहां फटाफट किट्टू को देखे चली जाओंगे मेरा डाइनिंग टेवल भी बिखरा पड़ा है तो आज मैं उसे भी क्लीन करने वाली हूँ मैंने थोड़ी देर पहले किट्टू को कैप पहनाया था और अभी वो किट्टू खोल के आ चुका है इसे टोपी पहनना बहुत ही भारी लगता है चाहे कितना भी ठंड़ ठंड लग रही है से लेकिन वो पहनेगा नहीं और कहेगा कि बालों में दर्द हो रहा है टोपी प काम निपड़ गया मेरे नास्तब बन चुका है उसके बाद में आकर यह जो है ना मेरे बरतर में रात में नहीं दोए तो क्योंकि मेरे सर में बहुत दर्द था और जैनरली में सारे काम जो है ना किचन के रात में ही निपटा के ही सोती हो लेकिन जिस दिन नहीं निपटा हो पर जब तक थोड़ा सा धूप नहीं निकले पानी गरम नहीं आने का सुरू होता है तो पानी छूने वाला काम जो तर नहीं बड़ा मुस्किल लगता है करने में और मैंना कोई helper नहीं रखती क्योंकि मुझे अपने खुद से सारे काम करना अच्छा लगता है और अपने काम नहीं जो तर संतुष्टी होता है करने में कि खुद से करो ना तो लगता है कि नहीं काम अच्छा हुआ है बाकि कोई भी करे कितना भी अच्छा से करे मन में लगा रहता है कि पतानिया अच्छे से हुआ कि नहीं हुआ और खुद जैसे भी करो ना तो लगेगा कि नहीं अच्छा ही किया है खुद से किया है तो तो मुझे हलपर रखनी की आदत नहीं है थोड़ा है काम मुस्किल हो जाता ड्यूटी करना प्लस घर का सारा काम करना मुस्किल तो होता है पर देखते हैं जब तक कर पाते हैं तो कर लेते नहीं तो सोचे हैं कि रखना है एक देखते हैं आगे क्या कर पाते हैं तो घर के सारे बरतन जो है ना इस तरीके से जूठे होके रखे थे रात से लेकर मॉर्निंग तक मैंने अभी तक नहीं दोए थे है कुछ भी नहीं होता है कहीं पर इन्हें सारे काप निप्टा के सोती हूं रात में इस तरीके से पर आज जो है ना सारी चीजे मेरी रह गई तो इसलिए मुझे सावर लेने में भी लेट हो गया और मुझे बरतन दो के ना बरतन रखना बड़ा मुस्किल है क्योंकि इधर जो है मेरा गैस स्टोव है और सामने से पानी गिर जाता है तो थोड़ा मुस्किल होता है मैं एक बरतन स्टेंड लेने वाली हूँ प्लास्टिक आता चोटा सा इसमें से बरतन ऐसे रख दो तो सारा पानी जो है ना नीचे ही ट्रेंड हो जाता है वह वाली मैं कबसे सोच रही हूं लेने के लिए ऐसे मुझे बहुत प्रब्लम होती है बरतन को ऐसे रखो फिर पान जल्दी से जल्दी में एक स्टेंड ले लोगे तो इन देखे बड़ा परिसानी होता है मुझे सारे बरतन जादे हो जाए ना तो और मुस्किल है इस तरीके से डोग के रखने मेरे कीचन में ना मेरे अलावे बहुत कम ही लोग यहां जो काम कर पाते हैं और जब भी बरतन दो ना उसके बाद हैंड वॉस ना करो तो फिर मन में संतुष्टी ही नहीं होती है कि कुछ किया है मैंने उसके बाद जो है मैं चले गई सावर लेने के लिए उसके बाद में आ गई पूजा करने यह मेरा चोटा सा पूजा रूम है जो मैंने की बालकनी में बनवाया है क्योंकि वो ही साइट था जो मेरा जो होता है न पूजा रूम का बनाने का जगह आई थिंग नौर्ट और इस्ट का कॉर्णर जो होता है उसी में पूजा रूम बनता है तो मेरा यही परपड़ा था यही जगह बलकनी में तो मैंने उसे ही पूजा रूम बनवा लिया है आँ याइक separate होता है किसी भी रूम से बाहर है separate पूजा करने में अच्छा लगता है तो था मैंने GUY के साह니 म partido कि चाहे कितना भी लेट हो जाए बिना पूजा किए ना हम लोग कहना नहीं खा सकते हैं यह नहीं खाते हैं bringen में खुद का ही अच्छानि लगता है कोई दबाब है कोई कहता है कैसा करना ही है पर खुद यह अच्छानि लगता को इस तो करते। मॉर्णिंग में जल्डी सनान करने जल्दी पूजा हो जब करके फिर सारा काम करें बढ़ा पाना थन्दी में गर्मी के दिनों में कर लेते हैं अध्न एमस को पाता है तोड़ा थन लगता है ज़ादे आलस में लेकिन हाँ ये जो है सबसे प्वोर्टन्ट का मैं हम लोगों का उसके बेना तो पूर्जाप पाठ होने खाना खाना मुस्किल है बीना पूजा किये मन में एक सद्धा भक्ति नहीं होना तो फिर लाइब बेकार हो जाता है तो यह मेरा आज का ब्लॉग था यह मेरा पहला ब्लॉग था आई होप कि आप लोगों को पसंद आए और आप लोग मेरा साथ देंगे आप लोग मेरा साथ दोगे ना तो मुझे और भी हिमत मिलेगी कि मैं आप लोगों के साथ आगे और भी वीडियो सेयर कर सकूँ और जैसे हम लोग एक स्मॉल टाउन से है ना आपको यहां की रहन सहन थोड़ा बहुत यहां के ट्रेजिसनल चीज हैं वो सब मैं आप लोगों के साथ सेर कर सकूँ क्योंकि मैं जार्खन की रहने वाली हूँ जार्खन के छोटे से सेर्देव घर से जहां की महाकाल की नगरी भी का जाता है बावा बैदिनाद धाम के नाम से यहां जाना जाता है कि एक तरह से सान कहा जाता है यहां लाखों की भीड़ होती है देश भी देश से भी लोग आते हैं तो मैं आप लोगों के साथ टाइम टू टाइम घर के इंडोर आउट्डूर कोसिस करूंगे सूट करके दिखाओ तब तक के लिए हर हर महादेव